और फिर एक दिन वो अपने दिल की बात बताने लगा कैसे रह सकता हूँ उसके बिना ये बात मुझे समझाने लगा मेरी जित थी कि कुछ पल बैठे वो साथ मेरे उसका फोन था सैद घर से रुका नहीं जाने लगा और पिरनले रिलेट करना कि पहले रिष्टेदार फिर दोस्तों में खबर पहुचाएंगे लोग पहले रिस्तेदार फिर दोस्तों में खबर पहुचाएंगे लोग, मेरे मरने का वज़ा साद उसे ही बताएंगे लोग, पहले माफी माँगेंगे अपनी गलतियों का, फिर बाद में वही गलती दोहराएंगे लोग, और सेरी सुनना के आखे भरी होट काप रहे होंगे, पहल छूने को तरसेंगे फिर घर जाकर नहाएंगे लोग और एक सुना के तुछ से बिछड कर कुछ कर जाना चाहिए था मुझे इस हाल में तो यही दुआ देती मुझे इस हाल में तो मर जाना चाहिए था और सेरिय सुना के उसकी साधी में आये थे शहर भर के लोग मैं गया नहीं पर मुझे जाना चाहिए था झाल